नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में आज मैं डिस्कस करूंगा Bharatiya Sakshya Adhiniyam में सेक्शन 25। जो ये सेक्शन 25 है, यहाँ पर ये एडमिशन से रिलेटेड ही बात कर रहा है। एडमिशन, अगर कोई पर्सन एडमिट करता है अपना कोई भी फैक्ट, कोई भी स्टेटमेंट दे रहा है, तो बाद में वहां पर वो डिनाई नहीं कर सकता, उसके ऊपर स्टॉपल लग जाता है। Doctrine of estoppel है जो, वो उसके ऊपर अप्लाई हो जाता है। Doctrine of estoppel और जो सेक्शन 25 है, इन दोनों को आज मैं इस वीडियो में आपको डिस्कस करूंगा। सबसे पहले हम इसकी बेयर एक्ट लैंग्वेज पढ़ेंगे। यहाँ पर ये क्या बता रही है, Admission not conclusive proof. जो एडमिशन है वो Conclusive Proof नहीं है, उसको Conclusive Proof नहीं माना जाता। मान लीजिए किसी पर्सन ने अपनी स्टेटमेंट दे दी, अब वहां पर जो वो स्टेटमेंट दे रहा है कोर्ट उसको एक पुख्ता प्रूफ तो मानेगी नहीं, ठीक है, लेकिन उसके ऊपर Doctrine of Estoppel अप्लाई हो जाता है। But May Estop, मतलब कि उसको रोक देती है अपनी बात को पलट देने से। वो बाद में अपनी बात को पलट नहीं सकता, जो उसने स्टेटमेंट दे दी कोर्ट में वो ही रहेगी, वो बाद में चेंज नहीं कर सकता, वो अपनी स्टेटमेंट को डिनाई नहीं कर सकता। पहले मैं आपको Doctrine of Estoppel के बारे में बता दूं, यह है क्या। देखिए इसकी डेफिनेशन है, prevents a person from alleging facts which are contrary to past claims और एक्शंस। अब यहां पर ये यही बता रहा है, अगर किसी पर्सन ने अपने पास्ट में पहले कभी उसने अपना कोई क्लेम किया होगा, कोई एक्शन लिया होगा और उसमें उसने कोई बात बोली होगी ना, तो बाद में वो मुकर नहीं सकता। इन सिंपल वर्ड्स में हम ये बोल सकते हैं, estoppel means one can not contradict, deny और declare to be false the previous statement made by him in the court. अब यहां पर ये यही बता रहा है, वो डिनाई नहीं करेगा, वो डिक्लेयर नहीं करेगा कोई भी ऐसी, ऐसा फैक्ट जो भी उसने पहले कभी बोला होगा, जो भी उसने स्टेटमेंट दी होगी, वो डिनाई नहीं करेगा। Doctrine of Estoppel का मतलब ये है यहाँ पर। तो चलिए अब हम इसकी बेयर एक्ट लैंग्वेज को जानते हैं, जो सेक्शन 25 की बेयर एक्ट लैंग्वेज यहाँ पर क्या बता रही है। Admissions are not conclusive proof of the matters admitted but they may operate as estoppels under the provisions hereinafter contained. अब इसका मतलब यहाँ पर यही है, किसी पर्सन ने कोई स्टेटमेंट दी है, उस स्टेटमेंट को कोर्ट कंक्लूसिव नहीं मानेगी, उसको एक पुख्ता प्रूफ नहीं मान सकती कोर्ट। लेकिन जो स्टेटमेंट दी गई है किसी पर्सन के थ्रू उसको कोर्ट एडमिट कर लेगी, लेकिन वो पर्सन जिस पर्सन ने स्टेटमेंट दिया है वो बाद में डिनाई नहीं करेगा अपनी स्टेटमेंट से, वो अपनी स्टेटमेंट से मुकरेगा नहीं। वो पर्सन बाद में ये नहीं बोलेगा कि ये जो स्टेटमेंट है ये इस वजह से मैंने दी थी। अब जो भी कोर्ट में स्टेटमेंट दी जाती है किसी पर्सन के थ्रू वो ही, वो ही माननी होगी। अब आपको क्लियर हो जाना चाहिए जो सेक्शन 25 है यहाँ पर ये क्या बता रहा है। अब जो Doctrine of Estoppel है, हमारे Bharatiya Sakshya Adhiniyam में इस्टोपल से रिलेटेड एक चैप्टर भी है, चैप्टर 8, जो कि सेक्शन 121 से लेकर के 123 तक है। वो मैं आने वाली वीडियोस में बताऊंगा, आप, आप मेरी आने वाली सभी वीडियोस देख लेना, उसमें आपको इस्टोपल के बारे में अच्छे से क्लियर हो जाएगा, जो आगे के चैप्टर 8 में बताया गया है इस्टोपल से रिलेटेड। इस वीडियो में सिंपली यही तक था। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे सेक्शन 26 को। ओके।